हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है क्योंकि आज मैं बनाने जा रही हूँ टू इन वन dhokla. जैसे कि आपको इसकी लुकिंग से ही लग रहा होगा ये क्या चीज़ है। सच मानिए, जब आप इस ढोकले को घर पे बनाएँगे तो बाकी सारे तरीके और बाकी सारे ढोकले सब फेल हो जाएँगे। चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल में पहले एक कप सूजी ली है, हाफ़ टेबल स्पून अदरक हरी मिर्च का paste, one teaspoon sugar, half teaspoon इसमें सॉल्ट डालेंगे, one upon four teaspoon oil और हाफ़ कप इसमें हम दही ऐड डालेंगे। दही डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करते टाइम ध्यान देना है कि इसमें एक भी लम्स ना रहे। सूजी का घोल हमें गाढ़ा लग रहा है तो इसे हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। 15 मिनट के बाद हमारा सूजी का घोल अच्छे से तैयार हो गया है। इसे फिर से मिक्स करेंगे और अभी ये गाढ़ा लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। देखिए मैंने इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से रखी है, ना ये ज़्यादा गाढ़ा है ना ही ज़्यादा ही पतला है। अब हम इसमें half teaspoon baking soda add करेंगे। बेकिंग सोडा ऐड करने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम एक केक मोल्ड लेंगे और उसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास केक मोल्ड नहीं है तो आप कोई भी गोल बर्तन यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमने जो सूजी का बैटर बनाया था उसे हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। केक मोल्ड को हमें आधा ही फिल करना है। फिल करने के बाद हम इसे अच्छे से टैप करेंगे जिससे हमारा बैटर चारों तरफ़ अच्छे से फैल जाए। अब हम इसे स्टीम करेंगे। स्टीम करने के लिए मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है, उसमें थोड़ा सा पानी डाला है और एक स्टैंड रखा है। जब पानी अच्छे से बॉईल होने लगे उसमें हम अपना केक मोल्ड रखेंगे और उसे कवर कर देंगे। 10 से 15 मिनट तक इसे स्टीम करना है। देखिए हमारा dhokla अच्छे से स्टीम हो गया है। इसे हम अब टूथपिक की हेल्प से चेक करेंगे। टूथपिक एकदम क्लीन निकली है तो इसका मतलब हमारा dhokla तैयार है। अब हम उसे केयरफुली पानी से निकाल सूजी के ढोकले को एक साथ ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम खमन dhokla बनाने के लिए एक बाउल में एक कप बेसन, हाफ टेबल स्पून अदरक हरी मिर्च का पेस्ट, दो टेबल स्पून दही, वन टीस्पून सिट्रिक एसिड जिसे नींबू के फूल भी कहा जाता है, one teaspoon salt, half tablespoon sugar, half tablespoon oil add करेंगे और फिर हम इसे पानी की हेल्प से अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें मैंने लगभग हाफ कप से ज़्यादा पानी ऐड करा है। देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स करा है और इसमें एक भी लम्स नहीं रहने चाहिए। अब हम इसे 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। 15 मिनट के बाद बेसन के घोल में वन टीस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद हम इसे इमीडिएटली अच्छे से मिक्स करेंगे और देखिए हमारा घोल कितनी अच्छी तरह से फूल गया है। सूजी के ढोकले के ऊपर एक ग्रीन चटनी की लेयर लगाएँगे जिसमें मैंने धनिया, पुदीना व हरी मिर्च डाल के पीसा है और इसे हम इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इसके बाद हमने जो बेसन का घोल बनाया था उसे इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसे हल्का सा टैप करेंगे जिससे हमारा बेसन का घोल चारों तरफ अच्छे से फैल जाए। इसके बाद हम उसे उसी स्टीमर में हम दोबारा से स्टीम करने के लिए रख देंगे और इसे 10 से 15 मिनट के लिए स्टीम करेंगे।
10 से 15 मिनट के बाद देखिए हमारा dhokla अच्छे से स्टीम हो गया है। इसे हम टूथपिक की हेल्प से चेक करेंगे। टूथपिक एकदम क्लीन निकली है, इसका मतलब हमारा dhokla अच्छे से स्टीम हो गया है। अब हम इसे केयरफुली स्टीमर में से निकालेंगे और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा dhokla ठंडा हो रहा है, हम दूसरी तरफ़ इसका तड़का बनाएँगे, जिसके लिए मैंने पैन में दो टेबल स्पून ऑयल लिया है। उसमें वन टेबल स्पून राई, हाफ़ टेबल स्पून जीरा ऐड करा है। जब राई और जीरा क्रैकन होने लगे तो हम गैस बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद उसमें हाफ़ टेबल स्पून तिल डालेंगे, थोड़े से करी लीव्स और स्प्लिट ग्रीन चिली ऐड करेंगे। जब ग्रीन चिली और करी लीव्स हल्का सा फ्राई हो जाए, उसके बाद हम उसमें हाफ़ नींबू का रस ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इस तड़के को साइड से रख देंगे। देखिए हमारा dhokla कितना अच्छे से स्टीम हुआ है और इसमें कितनी अच्छी से जाली बनी हुई है। अब हम इस ढोकले को मोल्ड से अलग करेंगे, जिसके लिए हम एक चाकू लेंगे और उसे इसके किनारे को हम अलग करेंगे। किनारी से अलग करने के बाद हम इस ढोकले को एक प्लेट में निकाल देंगे। जब dhokla ठंडा हो जाए तभी आप इसे केक मोल्ड से निकालें। अगर आपने इसे गर्म निकाल दिया तो आपका dhokla टूट भी सकता है। देखिए हमारा dhokla कितने अच्छे से तैयार हो गया है और कितना फ्लफ़ी है और कितना अच्छा जालीदार dhokla बना हुआ है। अब हम इस ढोकले की कटिंग करेंगे। आप चाहें तो इसे स्क्वायर शेप में, ट्रायंगल शेप में भी काट सकते हैं। मैंने इसे ग्लास की हेल्प से गोल शेप में काटा है। ग्लास की जगह आप कटोरी का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए इसकी शेप कितनी अच्छी आई है हमारा और हमारा टू इन वन dhokla बनकर तैयार है। इसी तरह से मैंने सारे ढोकले काट के निकाल लिए हैं। इसके बाद हमने जो तड़का तैयार करा था उसे इसके ऊपर फैलाएँगे। ढोकले की शेप आपके ऊपर डिपेंड है, आप इसे ट्रायंगल काटना चाहे ट्रायंगल काट सकते हैं, अगर स्क्वायर काटना चाहे तो आप स्क्वायर भी काट सकते हैं। इसे मैंने ग्रीन चिली व हरा धनिया के साथ इसे अच्छे से गार्निश किया है। लीजिए हम तैयार है two in one super dhokla, जिसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर करी है। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।